नमस्कार स्टूडेंट्स, HSC की नई अपडेट देने से पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहूंगा। आज से करीब 15-20 दिन पहले मैंने आपसे कहा था राज्य सरकारों के भर्तियों के फॉर्म भरना छोड़ दीजिए। अगर आपको नौकरी चाहिए तो सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरियों के फॉर्म भरिए। मैं आपके सामने गौरव शर्मा बता चुका हूं आपको पहले ही, अगर मुझे जॉब करनी होती राज्य सरकार की तो मैं राजस्थान की करता, राजस्थान की नहीं छोड़ता। अगर मुझे जॉब करनी होती तो मैं यूपी की करता, यूपी की नौकरी नहीं छोड़ता। अगर मुझे जॉब करनी होती तो मैं हरियाणा की करता। क्लर्क में मेरा नंबर आ गया था, मैं मैं ड्यूटी पर गया ही नहीं। ठीक, ये मेरी राज्य सरकारों की भर्तियां थी और एंड में मैंने चुनी अपनी कौन सी जॉब, सेंट्रल गवर्नमेंट की, as a PGT lecturer Delhi. तो मैंने क्यों चुनी आप सभी को पता है, क्योंकि इन राज्य सरकारों की कोई गारंटी नहीं है कि आपको कितने साल तक जॉब पे रखें। आपको पता होगा ड्राइंग मास्टर हटा दिए इन्होंने, दो दो तीन तीन साल पांच पांच साल नौकरी करवा के। तो इन राज्य सरकारों की नौकरियों में कोई पारदर्शिता नहीं है, ना कोई नियम है, ना कोई कायदे कानून, कुछ भी नहीं है। बस सिर्फ आपसे पैसे लेना, फॉर्म भरवाना, उसके बाद आपको किसी भी प्रकार की जॉब ना देना। आज मैं इस बात को देखकर बहुत ज्यादा हैरान रह गया कि HSC के वकील साहब कोर्ट में गए और कोई बिना किसी पैरवी के सिर्फ ये कहा कि हमें डेट दे दीजिए, और आपको डेट मिल गई 21 से 22 अप्रैल के आसपास। तो क्या उन्होंने सही किया? ये इतने गरीब बच्चे, मीडियम क्लास के बच्चे HSC पंचकुला के सामने, ऑफिस के सामने हड़ताल पर बैठे हैं, एक प्रकार से हड़ताल ही समझो आप, धरने पर बैठे हैं। दो दो बच्चों की मां, एक एक बच्चे की मां जो अपनी नियुक्ति का इंतजार कर रही कि काश उन्हें उनका सरकारी जॉब में नंबर आ जाए। क्या ये सरकार सही है? तो प्लीज आप सभी इस सरकार की नौकरी की अपेक्षा ना करके आप सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कीजिए। मैं आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करूंगा। और अभी अब से दो दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला है सेंट्रल गवर्नमेंट का। हमारे यहां हरियाणा राज्य सरकारों में क्या होता है, पांच पांच सौ, सात सात सौ, हजार हजार रुपए फीस है, मात्र सौ रुपए फीस है। आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करूंगा, फॉर्म भर दीजिए। आज दो तारीख से शुरू है, सिर्फ दो तारीख से क्लर्क के। और मैं आपको बता दूं कि सेंट्रल गवर्नमेंट में सैलरी कितनी है। सेंट्रल गवर्नमेंट में जो सैलरी मिलेगी आपको अड़तीस हजार से बयालीस हजार के आसपास मिलेगी इन हैंड। ये क्लर्क की वैकेंसी है, आज दो तारीख से निकले हैं, ठीक है। और पद बता दूं पांच हजार, आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उस वीडियो का लिंक डाल दूंगा, आप अच्छे से उसकी जानकारी लेना और फिर फॉर्म भरना। और बता दूं मैं आपको, हरियाणा, ये आपके राजस्थान, ये जितनी भी सरकार हैं, राज्य सरकार, इनके पेपरों में दिया कुछ जाता है, सिलेबस पूछा कुछ जाता है, और सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट एक ऐसी गवर्नमेंट है जहां जो सिलेबस दिया जाता है उसी के अकॉर्डिंग आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो प्लीज आप जरूर सेंट्रल गवर्नमेंट का फॉर्म भरें। मैं आपको इस बात को क्यों कह रहा हूं, मैं आपसे इस बात को इसलिए कह रहा हूं, आप मेरे छोटे भाई बहन हो। आज एक यूट्यूब पर पढ़ाने वाले टीचर हैं मोहित पूनिया, उन्होंने ये बात आज कही है कि आप लोग सेंट्रल गवर्नमेंट की तैयारी करें, राज्य सरकारों के चक्करों को छोड़ दें। और ये बात उन्होंने आज कही है, इस बात को मैं आपको आज से पंद्रह बीस दिन पहले कह चुका हूं। अगर मुझे राज्य सरकार की नौकरी करनी होती ना, मैं कब का कर चुका होता, मैं नौकरी नहीं छोड़ता, उनको करता ही नहीं। मैं आज आपके सामने इसीलिए हूं ताकि मैं आपका सही तरीके से गाइडेंस कर सकूं। तो प्लीज आप सभी फॉर्म भरिए क्लर्क का, सेंट्रल गवर्नमेंट का। राज्य सरकारों की नौकरी छोड़ दीजिए, मत करिए। इसकी जगह मात्र हंड्रेड रुपीज फीस है इसकी क्लर्क की, मतलब सौ रुपए फीस, और ना कोई लफड़ा ना कुछ, सीधा सिलेबस टू सिलेबस एग्जाम आएगा आपका। तो प्लीज आप सेंट्रल गवर्नमेंट की तैयारी कीजिए। और हां, छप्पन सत्तावन की भर्ती के चक्कर में आप अपनी एज ना गंवाएं। आज ही दो तारीख से फॉर्म निकले, दो तारीख से, दो अप्रैल, दो अप्रैल से फॉर्म भर दीजिए। सौ रुपए फीस है क्लर्क की, ठीक है ना। ये छप्पन सत्तावन की भर्ती क्लियर करेंगे ना, ये ग्रुप डी का तो नाश कर ही दिया, खैर मैंने उसी दिन बता दिया था। और रही बात नेक्स्ट सीईटी की, सीईटी की तो कोई परिभाषा ही नहीं है। जिस जिस राज्य में सीईटी आया है उस राज्य की सरकार चली गई है। सबसे पहले सीईटी लिया था किस सरकार ने? राजस्थान ने। रा-, इन नौकरियों के चक्कर में इतने सीएम मारे गए, मतलब अपनी कुर्सी से हाथ धो गए, वो कभी नहीं आए। सबसे ज्यादा मार कहां पड़ी? इन सीएम्स पर। इन्होंने भर्तियां पूरी नहीं की, इन्होंने नौकरियां नहीं दी सही तरीके से। एग्जाम्पल के तौर पे सबसे बड़ा आपका उदाहरण है राजस्थान। सबसे पहले सीईटी लाया था राजस्थान, और अशोक गहलोत सीईटी के चक्कर में बाय बाय कर गया। इसके बाद सीईटी आई कहां पे? हमारे हरियाणा सरकार में, खट्टर सरकार, खट्टर जी बाबा जी बाय बाय कर गए। अब सीईटी का कोई ना तो मापदंड है, ना कोई क्राइटेरिया है, ना इसकी किसी ने ये देखी कि इसके जो आग दूरगामी परिणाम होंगे वो कितने अच्छे होंगे कितने बुरे होंगे। तो प्लीज आप मेरी बात अच्छे से समझ गए होंगे। हरियाणा हमारी केंद्र सरकार यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने सिर्फ बात की थी आप लोगों के लिए कि हम सीईटी के बारे में सोच रहे हैं, इन्होंने सोचा ही था। और हमारी इन सरकारों ने राजस्थान, हरियाणा, फलाना ढेका सीईटी ले आए।
हमें सीईटी ना चाहिए भैया, हमें सीईटी की जगह सीधा एग्जाम लो, जिस भी पोस्ट का, पटवारी का, पियोन का, किसी का भी, और उस भर्ती के हिसाब से सीधा सीधा लगाओ। हमें ना चाहिए ड्रामा। और खैर हमें ये ड्रामा चाहिए ही क्यों, हम अब आगे से हरियाणा सरकार की तैयारी करेंगे ही नहीं, ना किसी राज्य सरकार की तैयारी करेंगे, हम सीधी सेंट्रल गवर्नमेंट की तैयारी करेंगे। एक लड़का, मैं आपको नाम क्या बताऊं, उस, उसने हरियाणा के इतने पेपर दिए, कोई फायदा नहीं निकला, क्योंकि सिलेबस कुछ देते थे, पूछा कुछ जाता था। तो उस लड़के ने क्या किया, रेलवे का एग्जाम दिया और रेलवे का एक ही बार में एग्जाम क्लियर करके आज लोको पायलट लग गया। ये मैंने पी-, पहले ही बताया था। अब आप देखिए कि कहां राज्य सरकार और कहां सेंट्रल गवर्नमेंट। इतनी सी पढ़ाई करनी पड़ती है सेंट्रल गवर्नमेंट में, और राज्य सरकारों में इतनी किताबें पढ़ लें फिर भी कम से कम, कम से कम तीस, पच्चीस से तीस क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आउट ऑफ सिलेबस होंगे। अब आप देख लीजिए हमारे यहाँ हरियाणा में कैसा माहौल चल रहा है। तो आप सभी से निवेदन है, ये भर्तियां तो, इन भर्तियों का तो इन सरकार ने नाश कर दिया, पता नहीं क्या होगा। बाकी आप लोग मुझसे भी ज्यादा समझदार हो, तो प्लीज सेंट्रल गवर्नमेंट की तैयारी करें। वैकेंसी के बारे में मैंने बता दिया, इस वैकेंसी का डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, उसको अच्छे से देख लेना और फॉर्म भर देना जरूर। आज दो तारीख से ही एक्टिव हुआ है लिंक, ठीक है। और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपके पास हर प्रकार की अपडेट आ जाए, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर मैंने आपके दिल की बात की है तो आप जरूर लाइक करेंगे और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे, अगर मैंने आप अपने शब्दों से आपके दिल की बात को छुआ है तो। बाकी आप लोग मुझसे भी ज्यादा समझदार हो, जैसा आप ठीक, जैसा आपको ठीक लगे आप मुझे जरूर कमेंट में बताना, मैं आपके कमेंट का इंतजार करूंगा। नमस्कार।